नमस्कार दोस्तों, स्वागत आपका आपके अपने यूट्यूब चेनल में उन तीन चीजों को खाएं तो उसके अलग-अलग side effect आपके शरीर को हो सकते हैं तो इस जानकारी को पूरा जरूर सुने दोस्तों आप सभी जानते हैं कि मटने के ऐसी चीजे जिसको खाने वाले लोग यूं केते हैं कि मटन खाने का तो मजा ही अलग है दोस्तों हमें मटन खाने के बाद जैसा कि मैंने आपको बता है कुछ चीजों का परहेज जरूर करना चाहिए नहीं तो हमारे शरीर पर negative effect पढ़ सकता है और कुछ side effect हो सकते हैं अब वो तीन चीजे कौन-कौन सी है चलिए आपको बताता हूँ तो दोस्तों पेले नंबर पर आता है दूद जी हां दूद हमारे शरीर के लिए कई हिसाब से माइने रखता है इसमें कुछ ऐसे antibiotic पाए जाते हैं जो हमारे शरीर को ठंडा रखने में भी help करते हैं लेकिन कहा जाता है कि अगर बकरे का meat खाने से पहले या फिर खाने के बाद दूद का सेवन बिलकुल नहीं करना चाहिए इसलिए meat, मचली या चिकन खाने से पहले कभी भी आप दूद का सेवन बिलकुल ना करें और ना इसको खाने के तुरंत बाद दूद का सेवन करें नहीं तो दोस्तों इससे क्या होता है दोस्तो इससे आपको सफेद दाग वाली जो प्रोब्लम होती है वो हो सकती है कई सूर्थों में कई लोगों के साथ ऐसी समस्या देखने को मिली है इसलिए इस सिचुएशन में दूद का सेवन आप ना करें दोस्तो इसके लावा दूसरी चीज आती है शेहद यानि की हनी जी हां शेहद की ताशिर आप सभी जानते हैं की गर्म होती है और मटन भी खाने के बाद हमारे शरीर में गर्मी पेदा करता है जो हमारे लिए इतना जगा हनी कारक हो जाता है ना की हमारी हैल्थ बहुत बुरी तरीके से डेमेज कर सकता है इसलिए इनको एक साथ बिल्कुल नहीं खाना चाहिए अच्चे चिकिस सक भी यह सला देते हैं अब दोस्तों तीसी चीज जो आपको ध्यान रखनी है और वो चीज है चाई याने की टी जी हां दोस्तों कई लोग चाई के इतने ज़्यादा एडिक्टिव होते हैं कि खाना खाने के बाद भी अगर चाई नहीं मिले तो वो मचल जाते हैं लेकिन ऐसी जो आते अगर आपको बड़ी हुई है ना तो उसको बदल देना चाहिए क्योंकि दोस्तों खास तोर पर अगर मटन की में बात करूँ तो मटन कहने के बाद अगर आप चाई का सेवन करते हैं तो इससे आपको अपच की प्रोब्लम हो सकती है इसके साथ ही आपको पेट में और सीने में जलन जैसी समस्या भी देखने को मिल सकती है कई सूर्टों में कई लोगों के साथ ये प्रोब्लम सामने आई है तो दोस्तों ये थी कुल मिला के वो तीन चीजे जिसको मटन खाने के बाद आपको अवोईट करना चाहिए हम ये नहीं कहते के बिलकुल नहीं खाना चाहिए लेकिन अगर गेप आप दे देंगे ना बहुत ज़्यादा दो से तीन गंटे बाद का तो आप इसे लिमिटेड मातरा में खा सकते हैं फिर भी ज़्यादा मातरा में नहीं तो इन चीजों का आप ध्यान रखें यही थी आप सभी लोगों के लिए एक इंपोर्टेंट जानकरी जो होती है यहीं समाप तो दोस्तों उमीद करता हूँ कि यह जानकरी आपको पसंद आई होगी दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो इस सब्सक्राइब के बटन को क्लिक केजिए और पास में दिये गए इस बेल आइकन पर क्लिक करके इस ओल के बटन को प्रेस केजिए लेटेस वीडियो सबसे पहले पाने के लिए